छठ का पर्व चल रहा है और अब से कुछ ही देर बाद तमाम बहनें, तमाम माताएं सूर्य के अस्ताचल होती हुई स्थिति को अर्घ देंगी, यानी डूबते हुए सूर्य को अर्घ देंगी और इस प्रकार छठ का पहला चरण पूरा होगा। कल सुबह के समय अस्ताचलगामी सूर्य के बाद कल सुबह उदयगामी सूर्य को अर्घ दिया जाएगा, अरुणोदय सूर्य को अर्घ दिया जाएगा और ये छठ का अंतिम अर्घ्य होगा और कल सुबह अर्घ देने के बाद छठ महापर्व का समापन हो जाएगा। तो आज के महाभाग्य में हम बात करेंगे छठ के अंतिम अर्घ की, जो कल सुबह के समय दिया जाएगा। इस अंतिम अर्घ की महिमा क्या है और अंतिम अर्घ के विशेष फायदे क्या हैं, ये तमाम चीजें आपको बताएंगे। इसके अलावा आपके सवालों का जवाब भी देंगे, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी समस्याओं का समाधान भी लगातार जान सकते हैं। महाभाग्य में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। महाभाग्य में आज बात करेंगे कि छठ के पर्व पर अर्घ की महिमा क्या है, छठ के पर्व के अंतिम दिन का अंतिम अर्घ का महत्व क्या है। तो महाभाग्य में बात होगी छठ के अंतिम अर्घ की, लेकिन उसके पहले आज का मंत्र। आज का मंत्र होगा ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। सूर्य भगवान का तांत्रिक मंत्र है और निश्चित रूप से कार्तिक के महीने में अगर इस मंत्र का जप किया जाए तो सूर्य की विशेष कृपा प्राप्त होती है। और रेगुलर जीवन में नियमित रूप से भी अगर सुबह के समय इस मंत्र का जप किया जाए तो अगर जीवन में सूर्य संबंधी कोई समस्या है तो वो समस्या निश्चित रूप से दूर हो जाती है। अब ये जानते हैं कि छठ के अंतिम दिन का महत्व क्या है और इस दिन क्या विशेष कार्य किए जाते हैं। कल छठ का अंतिम दिन होगा और कल सुबह सूर्य को अंतिम बार अर्घ दिया जाएगा। इसका मामला क्या है? देखिए, छठ के अंतिम दिन यानी सप्तमी तिथि को, कल सुबह सप्तमी तिथि होगी और इस दिन सूर्य को अरुण वेला में अंतिम अर्घ दिया जाता है, यानी उगते हुए सूर्य को, जब सूर्य उग रहे हों उस समय सूर्य को अंतिम अर्घ देना बेहतर होता है।
ये अर्घ दिया जाता है सूर्य की पत्नी उषा को। इसीलिए सूर्योदय के ठीक पहले के समय को अगर आप समझते हो तो उसे उषा काल कहा जाता है, क्योंकि सूर्य अरुणोदय काल में सुबह के समय अपनी पहली पत्नी उषा के साथ होते हैं और संध्या काल में सूर्यास्त के समय अपनी दूसरी पत्नी प्रत्यूषा के साथ में होते हैं। तो उगते हुए सूर्य की पहली पत्नी को यानी उषा को अर्घ कल सुबह दिया जाता है और इस अर्घ को देने के साथ ही छठ पर्व का समापन हो जाता है। जब आप उगते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं या महिलाएं दे देती हैं, उसके बाद छठ पर्व का समापन होता है। इस अर्घ को देने के बाद महिलाएं जल पीकर और प्रसाद खाकर छठ व्रत का पारायण करती हैं, जल पीती हैं, प्रसाद खाती हैं और इसके बाद जाकर छठ व्रत समाप्त होता है। अगर छठ का अंतिम अर्घ भी दे दिया जाए, यानी कल के दिन अगर आप अंतिम अर्घ भी दे दें, आपने व्रत उपवास नहीं रखा है, आप नियमों का पालन नहीं कर पाए हैं, लेकिन अगर छठ का अंतिम अर्घ भी दे दें तो बहुत सारी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। और इस बार छठ का जो अंतिम अर्घ है वो 14 नवंबर को दिया जाएगा, यानी कल सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। ये इस वर्ष के छठ का अंतिम अर्घ होगा और इसके बाद छठ व्रत की समाप्ति हो जाएगी। अब ये जानते हैं कि सूर्य को अंतिम अर्घ देने से या उगते हुए सूर्य को अर्घ देने से फायदे क्या होते हैं, लाभ क्या होते हैं, किस किस तरह के बेनिफिट्स होते हैं। देखिए, छठ का व्रत उपवास रखने से और अर्घ देने से संतान की प्राप्ति सरल हो जाती है, संतान की प्राप्ति आसान हो जाती है। जिन लोगों को संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है उन्हें छठ व्रत का पालन करना चाहिए और अगर पालन नहीं कर पाए तो कम से कम सूर्य को अर्घ तो देना ही चाहिए और अंतिम अर्घ जरूर देना चाहिए। अगर संतान की तरफ से कोई भी कष्ट हो तो ये अर्घ लाभकारी होता है। यानी संतान प्राप्ति के अलावा अगर संतान के व्यवहार से, उसके करियर से, उसकी उन्नति से दिक्कतें हो रही हैं, संतान जीवन में समस्या का कारण बन रही है, तो भी सूर्य को अंतिम अर्घ देने से फायदा होता है। जिनकी कुंडली में सूर्य कमजोर होता है, ऐसे लोगों के जीवन में सूर्य संबंधी समस्या आती है, उनके लिए भी ये अंतिम अर्घ लाभकारी होता है। अगर आपकी कुंडली में सूर्य कमजोर है तो छठ का जो अंतिम अर्घ है जो कल सुबह दिया जाएगा, आपको अवश्य ही देना चाहिए।
अगर राज्य पक्ष से कोई कष्ट हो, गवर्नमेंट की तरफ से, सरकार की तरफ से कोई दिक्कत हो, तो भी सूर्य को अंतिम अर्घ देना चाहिए। उससे गवर्नमेंट से रिलेटेड, सरकार से रिलेटेड समस्याएं समाप्त होती हैं। अगर पिता पुत्र के संबंध खराब हो तो भी छठ के व्रत में अर्घ जरूर देना चाहिए, खासतौर से अंतिम अर्घ देना चाहिए ताकि पिता पुत्र के संबंध बेहतर हों। अगर आंखों की समस्या है, हड्डियों की समस्या है या कुष्ठ रोग की समस्या है तो भी छठ पर्व का पालन करना चाहिए। और अगर आप पालन नहीं कर पाए हैं तो कम से कम सूर्य को अर्घ जरूर दीजिए। सूर्य को अर्घ देने से आपको विशेष तरह के फायदे जरूर होंगे। अब ये जानते हैं कि छठ व्रत के समाप्ति के नियम क्या हैं और इसकी सावधानियां क्या हैं। छठ व्रत का जब समापन करेंगे तो इसके नियम क्या होंगे और छठ पर्व की सावधानियां क्या होंगी, इंपॉर्टेंस क्या होंगे। देखिए, छठ व्रत की समाप्ति आप जब भी करें नींबू पानी पीकर करें, क्योंकि लंबे समय से उपवास रहने के बाद एकदम से भोजन करना उचित नहीं होगा। जब भी आप व्रत की समाप्ति करें नींबू पानी पीकर व्रत समाप्त करें। एकदम से अनाज और भारी खाना ना खाएं। अंतिम अर्घ के बाद जब आप कल सुबह अंतिम अर्घ दे लेंगे तो उसके बाद जो लोग वहां उपस्थित हैं उन सभी लोगों में प्रसाद जरूर बांटें। देखिए, नदी के जल में खड़े होकर के सूर्य को अर्घ दिया जाता है, लेकिन मैं बता दूं कि नदी के जल को गंदा मत कीजिए। अगर आप नदी के जल को गंदा करेंगे तो आपका केतु प्रदूषित होगा, और अगर आपका केतु दूषित होगा, प्रदूषित होगा, तो जीवन में मुश्किलें बढ़ेंगी। इसलिए नदी के जल को, घाट को गंदा मत करिए, साफ सफाई का विशेष ध्यान रखिए। अगर आप इन चीजों का ध्यान रख करके छठ पर अर्घ दें या छठ का पर्व मनाएं तो आपके लिए बहुत सुंदर होगा। बहुत सारी माताएं बहनें जो छठ का उपवास नहीं रख पाई हैं स्वास्थ्य की कारणों की वजह से या किसी अन्य कारण की वजह से, अगर छठ का उपवास नहीं रख सकते तो किस प्रकार सूर्य की विशेष कृपा इस समय मिल सकती है? क्या ऐसा करें जिससे इस समय सूर्य की विशेष कृपा प्राप्त हो? जितने दिन छठ का पर्व चलता है उतने दिन पूरी साफ सफाई और सात्विकता रखनी चाहिए। हालांकि अब छठ अपने अंतिम चरण में आ गया है, तो कम से कम अभी भी आप साफ सफाई और सात्विकता रखें। जो लोग भी व्रत रखते हैं, जो व्रती होते हैं, वो भी पूज्य हो जाते हैं, उनकी पूजा भी की जाती है। इसलिए जो लोग व्रत रखते हैं उनकी सेवा और सहायता कीजिए।
गुड़ और आटे की या चीनी और आटे की विशेष मिठाई बनती है जिसको ठेकुआ कहते हैं, इसको बनाइए या बनवाइए और निर्धनों में और बच्चों में जरूर बांट दीजिए। अगर आप छठ का उपवास नहीं रख पाए हैं या नहीं रख पाई हैं तो कम से कम ये करें कि छठ के दोनों अर्घ, एक अर्घ तो अभी कुछ समय के बाद दिया जाएगा और एक अर्घ कल सुबह के समय दिया जाएगा, कम से कम ये दोनों अर्घ जरूर दीजिए और suryadev की कृपा की प्रार्थना कीजिए। जो लोग छठ का व्रत रखते हैं उनका चरण छू करके आशीर्वाद लीजिए, क्योंकि जो व्रती होता है, जो तपस्या करता है, जो उपासना करता है छठ पर्व की, उसका आशीर्वाद बड़ा शुभ होता है, बड़ा फलदायी होता है। अब ये जानते हैं कि सूर्य के अंतिम दिन के यानी कल सुबह जब आप अर्घ देंगे तो इससे किस तरह की मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं, या जो लोग अभी तक अर्घ नहीं दे पाए हैं कल सुबह अर्घ देंगे तो उन्हें किस-किस तरह के फायदे होंगे और क्या करना चाहिए जिससे विशेष तरह के फायदे हों। देखिए, ये जरूरी नहीं है कि आप कल घाट पर जाके ही अर्घ दीजिए, लेकिन कल सुबह सूर्य को अर्घ जरूर दीजिएगा और विशेष तरीके से अर्घ दीजिएगा। जैसे आप अपने छत पर खड़े होकर भी सूर्य को अर्घ दे सकते हैं अगर आप छठ व्रत का पालन नहीं कर रहे हैं तो। शिक्षा और एकाग्रता के लिए जल में नीला या हरा रंग मिला करके सूर्य भगवान को अर्घ दें। स्वास्थ्य के लिए और ऊर्जा के लिए जल में रोली और लाल फूल मिलाएं। राजकीय सेवा चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं या सरकार का सपोर्ट चाहते हैं तो लाल चंदन मिलाएं जल में और इससे सूर्य को कल अर्घ दें। शीघ्र विवाह चाहते हैं या चाहते हैं कि आपका वैवाहिक जीवन सुखद हो, सुंदर हो, तो जल में जरा सी हल्दी मिला करके सूर्य भगवान को अर्घ दें। जीवन में सभी हिस्सों से लाभ चाहते हैं तो कल सुबह suryadev को सादा जल यानी कि प्लेन वाटर अर्पित करें। अपने पितरों की शांति चाहते हैं, पितृबाधा का निवारण चाहते हैं तो जल में तिल और अक्षत मिलाकर ही सूर्य भगवान को जल दें, वो आपके लिए बहुत सुंदर होगा। आपके पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी और उनसे संबंधित अगर कोई दोष है जीवन में या अगर कोई बाधा है आपकी जिंदगी में तो वो बाधा दूर हो जाएगी।